लो जी, जिसका आपको था बेसब्री से इंतज़ार वो आज हो गया है। gadar 2 हो गई है रिलीज़। ओपनिंग कैसी रही, छप्पर फाड़ रही या एक तरफा रही, आइए आज इसके बारे में बात करते हैं। एक तरीके से आप कह सकते हैं धमाका कर दिया। मैंने देखा सुबह का साढ़े पाँच बजे का शो और भाई साहब gadar 2 का क्रेज़ इतना था लोगों को कि साढ़े पाँच के शो में भी अच्छी खासी भीड़ लगी हुई थी। मैंने लोगों को इतने, इतनी रात में इंतज़ार करते हुए कभी नहीं देखा। लोगों को ऐसा लग रहा था कि सारी रात सोए ही नहीं, कि अब तो gadar 2 देखकर ही चैन की सांस लेंगे। पर क्या gadar 2 की सक्सेस gadar 1 को आगे लेकर जा पाएगी? क्या gadar 2 या gadar 1 की सक्सेस को बीट कर पाएगी? क्या इसका सीक्वल भी उतना ही मज़ेदार होगा जितना बाहुबली का था या तनु वेड्स मनु का था? तो आइए बात करते हैं इसके बारे में। इस मूवी को जो हमने ट्रेलर देखा तो इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि बेटा पाकिस्तान में है और बाप जाएगा पाकिस्तान और gadar मचाएगा। तो हाँ, कुछ कुछ ऐसा ही है, बट पूरी तरह नहीं, पूरी तरह नहीं, वो तो आपको पता चल जाएगा जब आप मूवी देखोगे कि इसमें क्या-क्या होने वाला है। मूवी, मूवी का ऑलमोस्ट तीन घंटे की है। अगर आप फर्स्ट हाफ की बातें करते हैं तो सनी पाजी के सीन ऐसे हैं जो स्क्रीन पर अच्छे लगते हैं। सनी पाजी जब स्क्रीन पर आते हैं तो धमाल मच जाता है। तो उन्हीं की जब भी वो आते हैं स्क्रीन पर तो खूब लोगों ने डांस किया, मस्ती करी, इन, उनके डायलॉग्स को एंजॉय किया और उनके एक्शंस को एंजॉय किया। अगर हम बात करें उनके बेटे की तो उनके बेटे की कुछ एक्टिंग इतनी मज़ेदार नहीं लगी लोगों को। मैं बात कर रहा हूँ फर्स्ट हाफ के बारे में, ना कि सेकंड हाफ के बारे में। जैसे ही सेकंड हाफ होता है तो जब वो सडनली उनकी एक्टिंग में चेंज आ जाता है, वो कुछ थोड़ा सीरियस किस्म के हो जाते हैं और सेकंड हाफ देखकर लगता है कि हाँ।